हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोग यहां पे अपने फ़ोन पर मीशो ऐप के आईडी आप लोग यहां पे कैसे बनाएंगे, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको अपने फ़ोन पर मीशो ऐप की आईडी यहां पे बनानी है। तो मीशो ऐप की आईडी बनाने के लिए आप लोग यहाँ पे सबसे पहले मीशो ऐप को ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाई देगा। तो आपको सबसे पहले लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से थोड़ा वेट कर लेना है। प्लीज़ वेट करके लिखा हुआ यहाँ पे आपको दिखाई देगा, तो आप लोग यहाँ पे थोड़ा वेट करिए। उसके बाद आपको इस तरीके से दिखाई देगा। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे ये जो है नीचे में अकाउंट का ऑप्शन आएगा, आप लोग अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे साइन अप करने का ऑप्शन आएगा। आप लोग यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करिए इस तरीके से, और आपको अपना कंटिन्यू करके अपना जो मोबाइल नंबर है वो आपको वेरीफाई कर देना है। जैसे ही आप लोग अपना नंबर यहाँ पे वेरीफाई करेंगे तो आपको इस तरीके से जो है अपने जो प्रोफाइल है वहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना जो भी इंफॉर्मेशन रहेगा वो यहाँ पे आपको एडिट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। वेट करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना फुल नेम यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करना है और यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी वगैरह यहाँ पे एंटर कर देनी है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे जेंडर का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग यहाँ पे जेंडर को भी सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आप लोग यहाँ पे लैंग्वेज स्पोकन का ऑप्शन आता है, तो आप लोग अपने हिसाब से जो भी लैंग्वेज आप लोग यहाँ पे रखना चाहते हैं वो आप लोग यहाँ पे लिख लीजिए। और उसके बाद यहाँ पे आपके सामने ऑक्यूपेशन का ऑप्शन आता है, यानी कि आपका जो भी व्यवसाय है वो क्या है, आप करते क्या हैं, ये सब आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे में माई बिजनेस नेम करके ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पे अपना बिजनेस नेम अगर आप लोग रखना चाहते हैं तो जो भी नेम आप लोग रखेंगे तो आप लोग यहाँ पे वो बिजनेस नेम आप लोग यहाँ पे रख सकते हैं। ये आप लोग अपने हिसाब से रख सकते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पे आपको पिन कोड का नंबर मतलब पूछा जाता है, तो आप लोग यहाँ पे अपने एरिया का जो पिन कोड है वो यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। पिन कोड को पता करने के लिए आपको यहाँ पे जो है आप लोग क्रोम ब्राउज़र का यूज़ कर सकते हैं, गूगल का यूज़ कर सकते हैं। आपको बस अपना एरिया का जो भी डिस्ट्रिक्ट है उसको नेम लिखना है और यहाँ पे पिन कोड लिखना है, फिर आ जाएगा आपके फ़ोन पर। तो वो जो पिन कोड है वो आप लोग यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना सिटी यहाँ पे डाल देना है, जो भी एड्रेस आपका है वो आप लोग यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टेट, आप किस स्टेट से हैं वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे जैसे ही सेव पे क्लिक करेंगे तो जो भी इंफॉर्मेशन आपने यहाँ पे डाला होगा वो यहाँ पे सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे जो है अपने फ़ोन पर मीशो एप्लीकेशन में अपनी आईडी यहाँ पे बना सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।